हलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज पार्ट 38 में टॉप 12 को देखेंगे जिसमें मैंने इमेज को भी सामिल किया है कि इमेज के माध्यम से आप लोग देख करके कोस्चन को बेहतर रुप से समझ सकते हैं तो चलिए शुरू कर होते हैं और जो भी दोस्त हमारी यूट्यूब चैनल पर नहीं विजिट कर रहे हैं या फिर पुराने वीडियो को नहीं देखें उन लोगों से निवेदन है कि प्रिविज वीडियो का लिंक डिस्किप्सन बॉक्स में दिया हुआ है या फिर आप लोग चैनल को खोलेंग करके वेल आइकान प्रिस कर लें ताकि नोटिफिकेशन ओन हो जाए और वीडियो प्लोट करने पर तुरंत आपके पास पहुंच जाए तो चलिए शुरू करते हैं पहला कोशन आपके स्क्रीन पर हार्डनेस आफ 90 UTS रेल इज 90 UTS रेल की कठोरता कितनी होती है इसमें फोर 260 BHN, 800 BHN, 3500 BHN और 1000 BHN, BHN होता है ब्राइनेल हार्डनेस जो की यह एक प्रकार का हार्डनेस का टेस्ट है तो इसका राइट एंसर होगा ओप्शन नमर ए, 260 BHN इसके बाद next question नमर आपका आजाएगा 2, standard gap of fist plate joints, fist plate जोड में मानक gap कितना mm होता है 6 mm, 15 mm, 6.5 mm, 7.5 mm 4 options आपके तो इसका राइट एंसर होगा ओप्शन नमर ए, 6 mm इसके बाद देखते हैं next question, question नमर 3 maximum gap on fist plate joint, fist plate joint पर अधिक्तम gap कितना mm रख सकते हैं 6 mm, 15 mm, 6.5 mm और option नमर D, 7.5 mm दोस्तों इसी प्रकार के questions आपके departmental exam में पुछे जाते हैं, तो आप लोग याद रखिएगा तो इसका राइट एंसर ओप्शन नमर B हो जाएगा, 15 mm, अर्थात 15 mm question नमर 3 how much gap is kept on the machine joint, machine joint पर कितना gap रखा जाता है यह भी एक प्रकार का gap है, तो इसमें option नमर A है 0, option B 15, option C 4, option D 6 mm तो इसका राइट एंसर ओप्शन नमर A हो जाएगा, 0 mm, gap less होता है इसके बाद question number 5, distance of first hole from rail end to make the gap gap less जोड बनाने के लिए, पहले hole की rail के सीरे से दूरी कितनी mm होती है जो पहला hole होता है, वो rail के सीरे से कितनी दूरी पर इस्तित होता है option A 80 mm, option B 83 mm, option C 166, option D none तो इसका राइट एंसर होगा option नमर A 80 mm इसके बाद देखते हैं, next question, question नमर आपका हो जाएगा 6 battering is measured at the distance from the end, battering को rail के किनारे से कितनी दूरी पर रखा जाता है और battering of rail ends का मतलब होता है, wear of rails at the end of rail यह एक परकार का wear होता है, 6 होता है, ते इसमें 4 options हैं, आप लोग राइट एंसर कमेंट कर सकते हैं तो राइट एंसर होगा option नमर A 300 mm इसके बाद next question, question number 7, maximum permitted shear stress in 90 UTS rails 90 UTS rail का अधिक्तम अनुमत shear stress अर्थात तनाव कितना होता है, यह एक परकार का तनाव होता है तो इसका राइट एंसर आप लोग comment box में comment कर सकते हैं, 4 options दिया हुआ है राइट एंसर का option नमर B 22.5 kg पर mm2 इसके बाद next question, question number हो जाएगा 8, report of rail fracture is prepared in how many copy कोपी, rail fracture की report कितने कोपी में बनाया जाता है, 4 options option A 2, option V 3, option C 4, option D 5 तो इसका राइट एंसर होगा, option C 4, 4 copy बनाया जाती है, इसके बाद next question, question number 9, how many cross marks in the defective weld are, अर्थात DWR defective weld R में कितने cross mark किया जाता है, USFD test के दोरान, अगर DFWR rail पाया जाता है, तो वहाँ पे red paint किया जाता है, USFD PWI के दोरा, तो यह option number A हो जाएगा, यहाँ पे 2 cross किया जाता है, इसके बाद next question, question number 10, how many cross marks in IMR defect, IMR में कितने cross mark किया जाता है, इसमें भी 4 options है, option A 2, option V 3, option C 4, option D 1, तो इसमें होगा, option number B, 3 marks किया जाता है, इसके बाद next question दिखते हैं, question number 11, test free period for rail manufactured before April, April 99 के बाद, निर्मित rail के लिए test free period कितना percent होता है, option number A 25%, option B 30%, option C 15, और option D 10, तो इसका right answer और option number C 15% होता है, इसके बाद देखें, next question, question number 12, IMR rail defect will be replaced in how many days, IMR rail खराभी को कितने दिन में बदल देना चाहिए, replace कर देना चाहिए, वहाँ पे rail चेंज करके उस IMR वाले rail को हटा देना चाहिए, तो four options आपके सो कर रहे हैं, दो दीन, तीन दीन, चार दीन, या फिर 19, 90 दीन, तो इसका right answer और option number B, three days, तीन दीन, इसके बाद देखते हैं, दोस्तों previous वीडियो का quiz, part 37 का, मैंने पूछा था, how many railway zones in India, भारत में कितने railway zone है, तो इसका right answer होगा option number C, 18 zone है, जिसमें बहुत सारे दोस्तों ने, बहुत ही right answer दिया है, थेंक्यू दोस्तों, आप लोगों को comment करने के लिए, और, हमको support करने के लिए, इसके बाद देखेंगे, आज का इस, part 38 का, quiz of the day, जिसका उत्तर आप लोगों को comment box में, comment करके देना है, तो आज का quiz of the day है, what is the name of first private train in India, भारत में पहली private train का नाम क्या है, बहुत ही important question है, और परिच्छा में पुछे जाने का संभावना है, तो आप लोग इसको जरूर comment में comment किजिएगा, और जितनी details आप लिख सकते हैं, इसके बारे में लिखिएगा, तो आप लोग के comments का हमको इंतजार रहेगा, तो वीडियो अगर अच्छी लगी है, तो please like, comment और share करें, comment जरूर कहें, ताकि हमको पता चले, वीडियो कैसी लग रहे हैं आप लोग को, और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं, वे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, और पुराने वीडियो को देखने के लिए, आप लोग प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं, थेंक्यू, आप सभी का,